नमस्कार मेरा नम बलराम किसान हैं और आप हैं750 गुरुप के साथ और कुछ भी खिसान गुरुब के प्रोडक्ट हैं जो में क्रॉप डॉक्टर्स मेरे सुयम सेवक मेरे बी गीसान परिवार के फार्मर्स और पूरे वर्ड को मैं कुछ समझाना चाह रहा था जिसमें तीन नंबर की कड़ी में है बी के अरली मतलब जल्दी केले का पोदा है बी के अरली बनाना केले का पोदा है यह जल्दी आउटपूट देता है और यह 30 रुपए का पोदा है लेप का पहुंचने में फिर इसका ट्रांश्पोर्ट अलग से लगता है में प्राइज लिष्ट है यह प्राइज लिश्ट का पीडियेप पूरे सरकुलेशन में हैं कि हमारे पर बीस प्रोडक्क की जो रेंज है उसमें मैं तीन नंबर के प्रोडक्क के आपके सामने जिक्र कर रहा हूं यह इसकी पूरी विस् गोवाद, तिलंगाना, देहली, उत्राखंड, देहली, यह पोधे की कीमत है 33 रुपे, 33, उत्राखंड, जम्मुक, जारखंड, उडिसा, आंदरपरदेस, करनाटक, हिमाचल परदेस, पंजाब और चंदीगड, इस पोधे की कीमत है 35 रुपे, बिहार भी इंक्लूड है 35 जर्ला, पॉंडिचेरी, यह पोधे की कीमत 40 रुपे है, और आसाम, मनिपूर, म्यूजिरम, त्रीपूरा, अरुनाचल परदेस, मेगाले, और सेवन सिस्टर जहां पर है, इस पोधे की कीमत है 35 रुपे, आज तारीक है 24 पांच 2023, आज का मैं आपको डेटा बता रहा हूं, बहुत सारे फार्मरों को, पुरे भारत की अगर मैं लोकेशन बतलाओं आपको, तो हर छेतर की अलग-अलग अपनी विधायें हैं, समश्यायें हैं, और तकलिप हैं, तो यह जो पार्ट है, यह ठंडी वाला इलाका है, यहां पर कोई सा भी पोधा हम लगाते हैं, तो महिने में तकलिप, रुकने में तकलिप, और 16 से 18 महिने में आउट पूट आता है, जब BK अरली हम लगाते हैं, E-A-R-L-Y, अरली हम जो लगाते हैं BK जल्दी, तो यह उत्तर प्रदेश बिहार की भी में बात कर रहा हूं, जो ठंडी वाले छेतर हैं, तो यहां पर हम एक फर्वरी को केला लगाएंगे, तो फर्वरी, मार्च, अप्रेल, मई, जून, जुलाई, जुलाई में इसकी फ्लावरिंग आएगी, अगस, सितंबर, अक्टूबर में यहां केला खटके खतम हो जाएगा, दस्वे महिने में, आपको ठंडी में केले रखने की आउशकता न जाएगा, नवे महिने में, यह बीके अरली की खासियत है कि यह जल्दी गटिंग पर आता है, लेकिन नॉर्मल जी नाइन केटेगरी का पोधा है, ग्रेंड नाइन ही पोधा है, और उत्पादन जो जनरल पोधे लगा रहे हैं, वहाँ पर अरली लगाएंगे तो का नने पोधे हैं, उनकी बजाए इसको हम हमारे टीशु कल्चर लेब में ज़्यादा समय रखते हैं, आपके लिए वहीं पर पत्ते फुडवाते हैं, इसकी उम्र वहीं पर करते हैं, केले का पोधा 50 पत्ते की उम्र लेकर के आता है, तो इसके पत्ते हम आपको देते हैं 25 पत्चीस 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 पत्ची बाकिपूरे भारत के अलग राज्यों में बीके अरली कहां पर काम में आएगा, बीके अरली काम में आएगा आपका, जिन किसानों के पास पानी कम है, जिन किसानों के पास पानी कम है, एक जुलाई को प्लांटेशन करना है, एक साथ को प्लांटेशन करना है, बारिज जैसे याती है तो हर किसानों के पास नाले में पानी आजाता है युलाइ अगज सितमबर, अक्टूब्र नौउम्बर के फ्लावरिंग आ जाती है दिसममर नौउमबर में तो हीआ फ्लावरिंग आ गए आपकी ग्यारवे महिने में नौंबर में तो दिसंबर, जन्वरी, फर्वरी और मार्च में प्लाट की कटिंग हो जाती है मार्च में एक बून पानी देने की आउशकता नहीं है फर्वरी तक ही पानी रहता है जो बारिश पर आस्रित वाले प्लोट है मार्च, अप्रेल, मई और जून ये चार महीने जिनके पास पानी नहीं है वह बीके अरली लगा सकते हैं पूरे भारत में कहीं पर भी है जुलई में प्लांटेशन करना है एक मार्च से कटिंग चालू करना है मार्च में कोई पानी देनी के आउशकता नहीं तो जुलई, अगस, सितंबर, अक्टूबर, नॉंबर, दिसंबर, जन्वरी, फर्वरी यह 10 महीने, आपके पास 8 महीने अगर पानी है थोड़ा बहुत भी तो बीके अरली आपका काम का है यह उन किसानों के लिए है जिनके पास पानी की समश्या है तो अब यह मैटर खतम हो गया है कि पूरे भारत में किसानों के पास पानी होगा तो ही हम केला लगाएंगे हलो, पानी नहीं है केवल बारिश पर आशरित है तब भी हम केला लगा सकते है जो क्रॉप डॉक्टर्स हैं वह बीके अरली को पूरा ध्यान से समझे जो स्वयम सेवक हैं बीकिसान गुरुप के वह ध्यान से समझे और जो ओफीस और जो प्रतिनीधी है वह भी ध्यान से समझे कि other variety से BK early के पोधे का उत्पादन थोड़ा सा कमाता है यह छोटे बड़े graph में लगाया जा सकता है BK early 5 by 5 पर लगा सकते हैं 5 by 6 पर लगा सकते हैं 5 by 5.5 पर लगा सकते हैं 5 by 5.5 पर लगा सकते हैं यह छोटे graph में लगा सकते हैं 1750 पोधे से लेकर के 1450 पोधे तक आप लगा सकते हो हाँ, जिन किसानों के पास पानी ज़्यादा है किसी कारण वस उनको पहली हर्वस्टिंग अर्ली लेनी है लेकिन बाद की हर्वस्टिंग अच्छे से लेनी है तो फिर उनको 5-7 पर ही लगाना चाहिए बीके अर्ली बीके अर्ली की हाइट थोड़ी सी कम होगी उत्पादन जल्दी आएगा, कम पत्तों में फ्लावरिंग आ जाएगी इसलिए हम छोटा ग्राफ ले सकते हैं लेकिन लगाना है 70-30 फार्मिंग से ही यह समझ में आया, बीके अर्ली में छोटा ग्राफ लिया जा सकता है लेकिन इसका उत्पादन ज्यादा पोधे लगाने से एकड़ पर टनेज उतना ही आएगा 20-22 तन पांच फिट पर लाइन, लगाने का तरीका बतला रहा हूँ बीके अर्ली कैसे लगाएंगे पांच फिट पर लाइन, पोधे से पोधे की दूरी पांच फिट ले सकते हो, छे फिट ले सकते हो लेकिन लगाना है जिगजग आमने सामने नहीं यह चीज ध्यान किये नाली बनाना है एक नाली, एक बराबर, एक बराबर, एक बराबर, एक बराबर, एक बराबर, एक बराबर इसको कहते हैं हम सत्तर-तीस खेती, 70% जगा पोधों के लिए और ये जो नाली वाला इलाका है हम किसानों के चलने के लिए फिर 70% जगा पोधों के लिए तो इस 70-30 खेती का कॉंसेप्ट है इसमें सिगटो का CMV बंचिटा वाइरस आता नहीं है वी किसान गुरूप 100% गाइडलाइन देता है और वी किसान गुरूप का कोई सा भी पोधा आप अगर पर्चेस कर रहे हो तो आपकी स्वैल टेस्ट की जाएगी आपको बैलेंस फर्टिकेसन सॉफ्ट्वेर के तहट गाइडलाइन भी दी जाएगी तो ओधा लगाना कैसे है उसका ओट्पूट कैसे है और लगाने से हर्वस्टिंग तक का आपको शेडूल दिया जाएगा 365 दिन का हलो हलो अर्ली भी ओए इसकी एक विवस्टा है हमारी बैलेंस फर्टिकेसन सॉफ्ट्वेर जिसमें आपके खेत की मिट्टी का परिक्षण किया जाता है आपके खेत की जानकरी पूछी जाती है इस साल आप क्या लगा रहे हो इस पानी कहां का दे रहे हो, उसका pH क्या है, उसका TDS क्या है, उसमें आपका खर्चा कितना करने वाले हो, यह 25 जानकारिया है, हम सॉफ्ट्वेर में लेते हैं, और आपको 365 दिन का एक schedule farm देते हैं, PDF, जिसको केवल आपको follow करना है कि कब क्या करें, बीके बनाना आप लगाएं, बीके अर्ली लगाएं, बीके जी नाइन लगाएं, बीके प्लस लगाएं, कौन्शा भी पोदा लगाएं, आपको यह PDF आएका, और मर्दा परिक्षन की जाच हमारी तरब से निशुल को होगी, यहां तक समझ में आया आपको, बीके अर्ली की बुकिंग करने के लिए, 942-45-3822, 942-57-3822, यह ओफिस के नंबर है, और छेत्रवाइज अलग-अलग हमारे प्रतिनिधी हैं, उनके नंबर है, यह ओधा बुकिंग करने के लिए, आप यहां पर संपर कर सकते हैं, और डिलर 7-541-3822, यह हमारे प्रतिनिधी का नंबर है, जहां पर आपको डिलर्शिप चाहिए, आप क्राउट डॉक्टर के हैं, पर आपको पोधे बुकिंग कराना है, तो यह सभी संचालित कामों के लिए आपको मिल जाएगा, ओके, मैं बलराम किशान हूँ, और आपकी सेवा मैं इसी तरीके से आगे बढ़का रहूँगा, धन्यवाद, थैंक्यू